तो एक्सरसाइज में आते हैं। अब exercise 3.3 आपके काम की है, सबसे ज्यादा क्वेश्चंस यहीं से ही आएंगे और दो तीन ही क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज में, तो दो क्वेश्चन मैंने पिक किए हैं, उसको आप देखिएगा। इन विच क्वाड्रेंट, वो पूछ रहा है कौन से क्वाड्रेंट में, तो वैल्यू क्वाड्रेंट की आपसे वो पूछ रहा है कौन से क्वाड्रेंट में और ऑन विच एक्सिस। तो आपको या तो क्वाड्रेंट का नाम या एक्सिस का नाम बताना है जिसपे minus two comma four, three comma minus one, minus one comma zero, one comma two, minus three comma minus five lie करते हैं। और verify your answer by locating them on the Cartesian plane. Cartesian plane बनाना। अब कार्टेशियन प्लेन क्या होता है, तो कार्टेशियन प्लेन कुछ नहीं, एक स्ट्रेट लाइन, ठीक है, और ऐसे में एक स्ट्रेट लाइन, तो ये मैंने ले लिया कार्टेशियन प्लेन। मुझे एक हॉरिजॉन्टल एक्सिस और एक वर्टिकल एक्सिस बनानी है और यहाँ पे मुझे एरो मार्क करना है सबसे पहले। तो ये मैंने एरो मार्क्स कर लिए चारों डायरेक्शन में, ठीक है। एरो मार्क करने के बाद मुझे 1 centimetre is equals to 1 unit का यूज करना है, ठीक है। तो ये मैंने 1 centimetre is equals to 1 unit, मतलब रूलर से मुझे मार्क करना है। तो इस तरीके से मैंने पॉइंट्स मार्क कर दिए। नेमिंग कर देते हैं, ये है माइनस वन, ये है माइनस टू, ये है माइनस थ्री, ये है माइनस फोर, ये है माइनस फाइव, ये है माइनस सिक्स, ये है माइनस सेवन, ये है वन, ये है टू, ये है three, four, five, six, seven and eight, ठीक है। ऐसे ही ऊपर मार्किंग कर दीजिए, वन टू थ्री फोर फाइव, तो वन टू थ्री फोर फाइव, ऐसे नीचे मार्किंग कर दीजिए, one two three four five six, तो यहाँ पे आ जाएगा minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six. ये है आपका वाई डैश, ये है आपका वाई, ठीक है। यहाँ पर है एक्स डैश, यहाँ पर है एक्स। ये हमने अभी कार्टेशियन प्लेन बना लिया, 1 मार्क्स सिर्फ कार्टेशियन प्लेन बनाने के आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट 1 मार्क्स या 2 मार्क्स आपको इन पॉइंट्स को प्लॉट करने का मिलेगा, ठीक है। चलिए प्लॉटिंग कर लेते हैं। माइनस टू कॉमा फोर, तो माइनस टू कॉमा फोर, तो ये पॉइंट यहां कहीं आएगा, minus two comma minus four, तो ये हमारा पॉइंट आ गया माइनस टू कॉमा फोर, ठीक है। तो पॉजिटिव साइड में माइनस टू कॉमा फोर। उसके बाद है हमारा थ्री कॉमा माइनस वन, तो थ्री कॉमा माइनस वन ये पॉइंट यहां कहीं आएगा, तो three comma minus one. Movement क्या है, एक्स एक्सिस पे है ना, तो पहला मूवमेंट 3, मतलब मैं एक्स एक्सिस पे 3 तक आया और फिर वाई एक्सिस पे नीचे की तरफ आया, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। मैं पॉइंट को थोड़ा डार्क कर देता हूं, ठीक है। चलिए ये मैंने पॉइंट बना दिया, ठीक है, यहाँ पे भी हम पॉइंट बना देते हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, फिर है माइनस वन कॉमा जीरो, तो माइनस वन और वाई एक्सिस का कोई मूवमेंट नहीं, मतलब मैं एक्स एक्सिस पे तो माइनस वन आया और यहीं पे रुक गया, यहीं पे रुक गया, ठीक है। तो ये हो गया आपका माइनस वन कॉमा जीरो। फिर है वन कॉमा टू, मतलब मैं वन तक गया और पॉजिटिव टू में गया, तो यहां पे कहीं आपका पॉइंट आएगा माइनस वन कॉमा टू, ठीक है। उसके बाद है minus three comma minus five, तो माइनस थ्री मतलब एक्स एक्सिस पे माइनस थ्री आया और फिर नीचे वाई एक्सिस पे गया माइनस फाइव, तो ये माइनस थ्री और यहां पे कहीं माइनस फाइव आएगा। तो ये मैंने minus three comma minus five mark कर दिया है। इस तरीके से आपको चीजों को मार्क करना है। मैं इसका नेमिंग कर देता हूं। ये पॉइंट था मेरा वन कॉमा टू, तो वन कॉमा टू लिख दिया। ये पॉइंट था मेरा माइनस वन कॉमा जीरो, तो minus one comma zero point लिख दिया। ये पॉइंट था मेरा माइनस थ्री माइनस फाइव, तो minus three comma minus five, ठीक है। ऐसे ही एक दो तीन चार पांच, पांच पॉइंट्स को प्लॉट करना था, एक दो तीन चार पांच। अब मुझे बताना है ये किस क्वाड्रेंट में आएगा, या अगर क्वाड्रेंट में नहीं है तो किस एक्सिस पे है। तो बात को समझना, ये था आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये था आपका सेकंड क्वाड्रेंट, ये था आपका थर्ड क्वाड्रेंट और ये था आपका फोर्थ क्वाड्रेंट। वेरीफाई करना था, वेरीफाई कर दिया। अब बात को समझना, क्या क्या पॉइंट्स दिए हैं उन पॉइंट्स को लिख लो। मुझे दिए हैं माइनस टू कॉमा फोर, फिर दिया है थ्री कॉमा माइनस वन, फिर दिया है माइनस वन कॉमा जीरो, फिर मुझे दिया है वन कॉमा टू, फिर मुझे दिया है minus three comma minus five, यही दिया है, ठीक है। तो ये ब्रैकेट्स में लिखे जाते हैं, तो कोऑर्डिनेट्स मैंने ब्रैकेट में लिख दिए, ये मैंने लिख दिए, ठीक है। अब माइनस टू कॉमा फोर, तो माइनस टू कॉमा फोर ये तुम्हारा सेकंड क्वाड्रेंट है, तो हम यहां लिख देंगे सेकंड क्वाड्रेंट में है। फिर थ्री कॉमा माइनस वन, अब देखिएगा थ्री कॉमा माइनस वन ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में है, तो ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट है। फिर उसके बाद माइनस वन कॉमा जीरो, तो माइनस वन कॉमा जीरो ये किसी क्वाड्रेंट में नहीं है, ये एक्स डैश एक्स एक्सिस के ऊपर है, तो हम कहेंगे ये एक्स डैश एक्स एक्सिस के ऊपर लाई कर रहा है। वेरीफाई हमने कर दिया बना के, क्लियर है। One comma two, one comma two भी देख लेना, तो वन कॉमा टू हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में था, ये आ जाएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट। और ऐसे ही minus three comma minus five, तो minus three comma minus five वो है थर्ड क्वाड्रेंट, तो हम यहां लिख देंगे थर्ड क्वाड्रेंट। तो इस तरीके से आप लोगों का ये exercise 3.3 का फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है, ठीक है। एक और क्वेश्चन मैंने इस एक्सरसाइज से लिया है, वो भी आप देख लीजिए। चलिए बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, और नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है plot the points x comma y given in the following table on the plane. देखो एक प्लेन के ऊपर <clears throat> तुम्हें प्लॉट्स करने हैं x कॉमा वाई, मतलब तुम्हें कोऑर्डिनेट्स को प्लॉट करना है। तो प्लॉटिंग अभी हम इतनी देर से सीख ही रहे हैं, ठीक है। तो आखिरी इस चीज को समझना, choosing suitable units of a distance on the axis. अब आपके ऊपर है डिस्टेंस आप क्या रखना चाहते हैं, तो वन सेंटीमीटर वन यूनिट के बराबर आप ले सकते हैं, या आप वन यूनिट को वन यूनिट को देखो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि वो जो एक यूनिट है या तो आप उसको दो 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 पॉइंट्स के बराबर रख लीजिए, वैसा भी आप कर सकते हैं। तो अभी मैं क्या कर रहा हूं, मैं आपको सिखा रहा हूं वन यूनिट वन सेंटीमीटर ही बोल रहा हूं, ठीक है। तो हम वन यूनिट वन सेंटीमीटर के बराबर लेके चीजों को करना सीखते हैं। देखना सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी, सबसे बड़ी वैल्यू आठ, तो मुझे पूरे चारों क्वाड्रेंट्स में आठ तक चीजों को बनाना है, एट, ठीक है। तो मुझे एट यूनिट्स चीजों को बनाना है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे एट यूनिट्स पूरे नहीं आ पाएंगे। अपन एक काम करते हैं, एक ब्लैंक शीट ले लेते हैं, ठीक है। तो ब्लैंक शीट के लिए हम क्या करेंगे, इसको भी देखिएगा। चलिए ब्लैंक शीट हम चूज कर लेते हैं। अब यहां पे मैं पूरी एक शीट लेता हूं, ठीक है, और यहां पे आपको समझाता हूं। आपको पूरे एट पॉइंट्स बनाने, तो पूरे एट पॉइंट्स बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, देखिए हम लाइन को प्रॉपर तरीके से ही बना के क्यों ना चलें। चलिए ठीक है, ये देखिएगा, ये मैंने वाई एक्सिस बना दी स्ट्रेट, ठीक है, और ऐसे ही मैं यहाँ पे एक्स एक्सिस बना देता हूँ स्ट्रेट। तो ये मैंने एक्स एक्सिस ले ली, ठीक है। इस पे हम छोटे छोटे पॉइंट्स मार्क कर लेते हैं, ठीक है, वन वन सेंटीमीटर की दूरी पे। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ यूनिट्स तक मैं ले लेता हूँ, ठीक है। One two three four five six seven eight nine, ऐसे ही यहाँ ले लेते हैं, one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight, ठीक है। अब देखिए एट एट तक हमने कर लिया, क्योंकि मैक्सिमम एट एट तक दिया था, और मैंने आपको कहा कि एरो बनाना मत भूलिएगा प्लीज, है ना। एरोज बहुत ज़रूरी हैं, एरोज आपको ये बताता है कि हम कितना चीज़ों को एक्सटेंड कर सकते हैं। तो ये हम कितना एक्सटेंड कर सकते हैं ये एरो बताता है। ये आपका सेंटर पॉइंट है। मार्किंग कर लेते हैं, मतलब इसकी आ, नंबर्स दे देते हैं, तो one two three four five six seven eight and nine, ठीक है। ऐसे यहाँ पे कर लो one two three four five six seven and eight. चलिए minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven minus eight. ऐसे नीचे की तरफ चल लेते हैं, minus two minus three minus four minus five minus six minus seven minus eight, और माइनस वन इधर था ये वाला, तो इस साइड लिख देता हूँ माइनस वन, ठीक है। अब देखिएगा नेमिंग जो करिएगा, ये एक्स एक्सिस है, ये एक्स डैश है, तो एक्स डैश एक्स, ठीक है, और वाई डैश वाई, ये चीज करना मत भूलिएगा। ये हमने कर लिया। अब हमें कुल मिला के क्वेश्चन पे आना है दोबारा से। तो देखो एक्स एब्सिसा दिया है, ऑर्डिनेट दिया है, तो माइनस टू कॉमा एट, तो माइनस टू कॉमा एट तुम्हें दिया है यहाँ पर, यहाँ दिया है माइनस वन कॉमा सेवन, और यहाँ दिया है zero comma minus one point two five, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे दिया है one and one and zero कर लीजिए इसको, ठीक है। तो वन कॉमा जीरो ले लीजिए, और ये है तुम्हारा थ्री कॉमा माइनस वन, ठीक है। चलिए ये हमें कुछ एब्सिसा और ऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं, इनको कैसे बनाएंगे ये देखिएगा। देखिए पहला दिया माइनस टू कॉमा एट, तो माइनस टू कॉमा एट, तो माइनस टू कॉमा एट, तो सीधा ऊपर गए तो माइनस टू कॉमा एट। हम एक काम करते हैं पेन चेंज कर लेते हैं, ठीक है। माइनस टू कॉमा एट, तो ये पॉइंट कहीं पे यहां आ रहा है, तो माइनस टू कॉमा एट, ठीक है। आगे देखिएगा माइनस वन कॉमा सेवन, तो माइनस वन कॉमा सेवन, तो माइनस वन कॉमा सेवन जो है ये अंदर आ रहा है। इसको दो मिनट, यहाँ पे जो हमने नंबरिंग्स किए हैं, तो एक काम करो नंबरिंग्स इस साइड कर लो। ये है तुम्हारा कितना, देखिएगा ये है आपका ऊपर positive one two three four five six seven, और ये वाला पॉइंट ले लो एट, ठीक है। तो इस साइड हम नंबरिंग खेल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए देखिएगा क्या था, माइनस टू कॉमा एट ना, तो minus two comma eight, minus two comma eight के लिए तो माइनस टू कॉमा एट ये पॉइंट आ गया यहाँ पर, तो माइनस टू कॉमा एट। फिर उसके बाद है माइनस वन कॉमा सेवन, तो माइनस वन कॉमा सेवन, तो ये आ गया तुम्हारा माइनस वन कॉमा सेवन, ठीक है। उसके बाद क्या है zero comma minus one point two five, तो जीरो कॉमा मतलब जीरो मतलब कोई मूवमेंट नहीं है, और माइनस वन तो क्या दिया है माइनस वन पॉइंट टू फाइव, तो नीचे की तरफ माइनस वन और माइनस वन को क्रॉस करके पॉइंट टू फाइव, तो यहां पे कहीं पॉइंट है, ठीक है। तो माइनस वन के थोड़े से नीचे आएगा और पॉइंट फाइव भी कंप्लीट नहीं हो पा रहा वो। One comma zero, one comma zero का मतलब वन और कोई मूवमेंट नहीं, तो जीरो पे मतलब वाई एक्सिस पे कोई मूवमेंट नहीं है, ठीक है। उसके बाद दिया थ्री कॉमा माइनस वन, तो थ्री कॉमा माइनस वन, देखो थ्री कॉमा माइनस वन, तो ये पॉइंट है तुम्हारा यहां कहीं, तो इस तरीके से आपको ये पॉइंट्स मार्क करने थे, ये पॉइंट्स हमने मार्क कर दिए। एक बार क्वेश्चन और रीड कर लेते हैं। Plot the points x comma y given in the following table on the plane choosing suitable units of distance on the axis. ठीक है, तो ये हमने मार्क कर लिया है, इसका हम लिख देते हैं, देखिएगा। चलिए, ये था तुम्हारे पास कितना, जीरो, क्या था ये वाला point, zero comma minus one point two five, तो जीरो, तो एक्स एक्सिस पे कोई मूवमेंट नहीं, वाई एक्सिस पे मूवमेंट था, तो ये था zero comma minus one point two five. ठीक है, ऐसे ये वाला पॉइंट था वन, तो one comma zero, one comma zero, Y axis पे कोई मूवमेंट नहीं। ये पॉइंट था आपका क्या, ये वाला पॉइंट था आपका थ्री माइनस वन, तो थ्री कॉमा माइनस वन। ठीक है, ऐसे ये ऊपर पॉइंट था माइनस टू कॉमा एट, तो minus two comma eight point था ये वाला, ये हमने मार्क कर लिया। और ये वाला था माइनस वन कॉमा सेवन, तो माइनस वन कॉमा सेवन। ठीक है, तो इस तरीके से आपको प्लॉटिंग आ सकती है। कुल मिला के मैं आपको ये सिखाना चाहता कि क्वेश्चंस कैसे आते हैं, बस और कुछ नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों ने देखा, पॉइंट्स को कैसे मार्क करना है वो आपको आइडिया आ गया। इस पूरे चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाली चीज थी, कैसे वर्ड्स थे, कोऑर्डिनेट्स किनको कहते हैं, कार्टेशियन प्लेन किसको कहते हैं, एक्स वाई प्लेन किसको कहते हैं, एब्सिसा क्या होता है, ऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, ठीक है, और कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, लिखने का तरीका, ब्रैकेट्स में एक्स कॉमा वाई क्यों लिखा जाता है, हिस्ट्री थोड़ी सी हमने समझी कि रेने डेकार्टे जी ने बेसिकली Coordinate Geometry में अपना बहुत अच्छा पार्ट दिया था। तो उन्होंने बेसिकली ये कंसेप्ट दिया था कि एक स्पेस के ऊपर या किसी प्लेन के ऊपर पॉइंट को कैसे लोकेट करना है। तो ये कार्टेशियन सिस्टम उनके ऑनर में नाम आया, ठीक है, तो उनके सरनेम से ही कार्टेशियन सिस्टम बना है। तो बेसिकली उनका जो नाम है रेने डेकार्टे, डेकार्टे से ये वर्ड उठाया गया कार्टेशियन सिस्टम। तो इस तरीके से हमने थोड़ी हिस्ट्री समझी, थोड़ी स्टोरी समझी, और हमने कुछ क्वेश्चंस देखे, प्लॉटिंग वर्ड समझा, और किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे ये हमने समझा। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर।